पैन इंडिया स्टार प्रभास की अपकमिंग फिल्म salaar की हर एक अपडेट पर फैंस की नज़रें बनी हुई हैं। इस फिल्म से सिर्फ प्रभास का लुक सामने आया है जो काफ़ी धांसू है। प्रभास के लुक से साफ है कि salaar में अभिनेता शानदार एक्शन करते दिखाई देंगे, लेकिन इसके अलावा अब फिल्म से जुड़ी एक नई अपडेट सामने आने वाली है। फैंस इस फिल्म के टीजर का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और इस इंतज़ार के बीच मेकर्स salaar से जुड़ा एक बड़ा ऐलान जल्द पेश करने वाले हैं। वेल, मेरा नाम है Shobhit Yadav और हम आपको बताते हैं reviews, stories and reaction. Humble films के बैनर तले बन रही salaar के मेकर्स 15 अगस्त को फिल्म से जुड़ा बड़ा ऐलान करने वाले हैं, जिसकी जानकारी ट्विटर के द्वारा शेयर की गई है। इस पोस्टर पर लिखा है कि 15 अगस्त को दोपहर बारह बजकर अट्ठावन मिनट पर बड़ा ऐलान किया जाएगा। इस पोस्टर में किसी कलाकार का चेहरा तो नहीं दिखाया है, लेकिन इसमें एक्शन सीन की झलक ज़रूर नज़र आ रही है। चारों तरफ तोड़फोड़ हो रखी है और बीच में एक हेलीकॉप्टर भी आग के हमले में आ गया है। हम्बल फिल्म्स के इस ट्वीट के साथ ही प्रभास के फैन काफ़ी एक्साइटेड हो गए हैं। कई लोगों ने इस ट्वीट पर फायर का इमोजी भेजा है। इसके अलावा एक यूज़र ने लिखा, क्या ये कन्नड़ और तेलुगु में होगा? दूसरे ने लिखा, फाइनली। इसी तरह एक यूज़र ने लिखा, इंतज़ार नहीं कर सकता हूँ। हालांकि कुछ फैंस ने salaar के इस पोस्ट पर के जी एफ चैप्टर 3 को लेकर काफ़ी कमेंट किए हैं। बता दें कि के जी एफ के दोनों पार्ट का निर्देशन करने वाले प्रशांत नील ही salaar फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं। salaar में प्रभास के साथ श्रुति हसन नजर आएंगी और प्रभास की इस फिल्म को भी पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाएगा। जहां तक फिल्म की रिलीज डेट का सवाल है तो मेकर्स ने salaar को अगले साल 2023 तक रिलीज करने की उम्मीद जताई है। जाते जाते कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताना कि आप लोग इस फिल्म का इंतज़ार कर रहे हो या नहीं, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना एंड वीडियो को लाइक भी कर देना।